नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend. आज और आप हमसे जयपुर में मिल सकते हैं। आज दोपहर तक हम जयपुर में हैं, 20 सितंबर को जयपुर में हैं। अगर आप जयपुर में मुलाकात करना चाह रहे हैं तो दिए गए नंबर पर अभी व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हैं। आज आपको बिना किसी एडवांस के भी मिलने की छूट है। डायरेक्ट आइए, एड्रेस लीजिए, आइए और कुंडली दिखाइए, अपनी दिखाइए, बच्चों की दिखाइए, अपने परिजनों की दिखाइए, जिसकी चाहे उसकी भी दिखा सकते हैं। मुलाकात करने के लिए समय कम है, आज ही मुलाकात कर सकते हैं आप। आइए, गया जी वाला तो फुल हो ही चुका है। अब शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की और बताएंगे पूरे दिन का हाल, राहुकाल, गुलिक काल और साथ ही साथ भाग्याक्षर। शुरुआत ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सर्वप्रथम जानते हैं aaj ka panchang. भाद्रपद माह पूर्णिमा तिथि, आज पूर्णिमा का श्राद्ध है। चंद्रमा आज कुंभ राशि में, नक्षत्र रहेगा पूर्वा भाद्रपद, योग रहेगा शूल। तदनुसार दिनांक 20 सितंबर दिन सोमवार साढ़े सात से नौ प्रातःकाल राहुकाल और गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन। राहुकाल अशुभ समय, गुलिक काल शुभ समय। गुलिक काल में किसी भी नए और शुभ काम का आरंभ किया जा सकता है। काम आपके बनेंगे, हर कीमत पे बनेंगे। शुरुआत अब करते हैं आज के विशेष भविष्यवाणी की। मेष राशि, शिक्षा के लिए जो विचार किया था वो आज आप संपन्न कर सकते हैं। शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए शुभ रहेगा। व्यापार आप पर आज भारी है। बिजनेस की स्थिति उठापटक वाली है, ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की संभावनाएं दोपहर बारह साढ़े बारह के बाद मेल के माध्यम से पता चल जाएंगी। सरकारी क्षेत्र उलझन पैदा करेगा। आज कुछ तनाव की स्थिति स्वतः पैदा हो रही है। दाम्पत्य जीवन प्रभावी है आज। पति पत्नी के बीच स्नेह रहेगा, परिस्थितियां पक्ष में रहेंगी, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। लेकिन लव लाइफ बहुत मुश्किल पैदा करेगा। यहाँ स्थिति आपके साथ कनेक्टेड नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या दिखाई देता है। उपाय क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? ओम ह्रीं चामुंडायै नमः। कम से कम 19 बार इस मंत्र का जाप करिएगा। और क्या नहीं करना है, आज बहुत ज़्यादा किसी के विषय में इन्वॉल्व नहीं होना है। स्लेटी रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। वृषभ राशि, समय आपके पक्ष में है, कोई रुकावट नहीं आएगी, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय थोड़ा प्रतिकूल रहेगा, बिजनेस में उठापटक रहेगा, परिस्थितियां हाथ से बाहर जा रही हैं।
प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा है। मामूली सी बात पर बड़ा लाभ दिखाई देता है। सरकारी क्षेत्र तनाव दे रहा है, यहाँ कई तरह की उलझने हैं। मैरिड लाइफ बहुत अच्छा, बच्चों का सुख मिलेगा। लव लाइफ में उठापटक, वैवाहिक चर्चा न करें तो बेहतर है। प्रयोग क्या करना चाहिए वृषभ राशि वालों को? आज किसी जरूरतमंद को थोड़ी सी हल्दी दान कर दीजिएगा। और क्या नहीं करना है, अपने राज रिवील नहीं करने हैं। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत बासठ। मिथुन राशि, मानसिक मजबूती मिलेगी, किसी तरह की दिक्कत नहीं है। पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार कष्ट दे रहा है, बिजनेस में कई तरह की उठापटक बनी रहेगी। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा है, शुभता मिलेगी, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत सकारात्मक है। गवर्नमेंट सेक्टर में जो भी आप विचार करेंगे वह आपके लिए बनता चला जाएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत सकारात्मक रहेगा, एक दूसरे के साथ बहुत वक्त बिताएंगे, हर प्रकार की परेशानियों को दूर भगाएंगे। लव लाइफ में कुछ उठापटक है, लव लाइफ की स्थिति थोड़ा तनाव दे रहा है, परिस्थितियां आपके हाथों से बाहर जा रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज स्किन, बुखार, खांसी की शिकायत हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज के दिन अपने नाभि पर कुमकुम लगा लीजिएगा या केसर लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज जल्दीबाजी में कोई फैसला मत लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत 68। कर्क राशि, स्थिति बहुत फेवर में है, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, अवसर बहुत मिलेगा। व्यापार कष्ट देगा, स्थितियां आपके हाथ से बाहर जा रही हैं, बिजनेस में कई तरह की उठापटक दिखाई देती है। प्राइवेट सेक्टर जबरदस्त लाभ के अवसर बनेंगे, शुभता जरूर मिलेगी। सरकारी क्षेत्र तनाव दे रहा है, कुछ परिस्थिति हाथ से बाहर जा रही है। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक है, पति पत्नी के बीच सौहार्द रहेगा, शुभता जरूर बनी रहेगी। लव लाइफ में उलझन बढ़ रही है, आज कुछ उठापटक के साथ ब्रेकअप के बाद कोई न कोई कर ही देगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, किडनी और आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? कर्क राशि वालों को आज किसी जरूरतमंद को कच्चा दूध देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। ग्रे कलर शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है।
सिंह राशि, परिस्थितियां आपके पक्ष में है, लाभ के बड़े अवसर बनेंगे, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार कष्ट देगा, चीज़ें हाथ से निकलेंगी, मुश्किलें आएंगी। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा है, अनुकूलता रहेगी, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र तनाव देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में उठापटक बना रहेगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए बहुत अनुकूल है, परेशानियों से बाहर निकलेंगे, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, सोच समझकर फैसला लीजिए, परेशान हो सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, आंख, कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए सिंह राशि वालों को? सिंह राशि वालों को एक उपाय आज बहुत कारगर सिद्ध होगा। तुलसी के नीचे की मिट्टी अपने मस्तक पर सुशोभित करिएगा। क्या नहीं करना है? बड़ों से उलझना नहीं है। शुभ रंग केसरिया, भाग्य प्रतिशत 51। कन्या राशि, समय बहुत अच्छा है, शिक्षा में लाभ होगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार में कष्ट मिलेगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए जबरदस्त है, अवसर बड़े मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र में उठापटक रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके हाथों से बाहर जाएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत वैचारिक समानता रहेगी। आज बच्चों को लेकर सही निर्णय लिया जाएगा। लव लाइफ बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, मानसिक तनाव मिल रहा है। आज डेट पर ना जाएं तो बेहतर है। स्वास्थ्य, किडनी की समस्या, घुटना, कमर दर्द शिकायत हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए कन्या राशि वालों को? आज गेहूं का आटा बहुत सारे ज़रूरतमंद आसपास दिखते हैं, सामर्थ्य के अनुसार दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। भूरा रंग शुभ है, 50% का भाग्य है। वृश्चिक रा, तुला राशि, दिनांक 20 सितंबर। पढ़ाई में मन भी लगेगा, रिजल्ट भी आएगा। व्यापार रिस्क लेने से मना करता है। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, वाहन का सुख अलग से मिलता है। सरकारी क्षेत्र आज काम में उठापटक के इशारे दिखाता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बहुत सौहार्द रहेगा, मजबूती आएगी। लव लाइफ आपके लिए मानसिक तनाव का कारण बनेगा। आज किसी न किसी बात पर बहस को कुछ गंदा रूप देने का संयोग दिखाई देता है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, परिस्थितियां आपके पक्ष में हैं, लाभ के अवसर बनेंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द हो सकता है आज, स्किन प्रॉब्लम, जुकाम बुखार की शिकायत हो सकती है। उपाय के तौर पर अगर आपकी राशि तुला है तो किसी बुजुर्ग को दवा का दान अपने हाथों से कर दीजिए। क्या नहीं करना है?
आज लंबी लंबी नहीं फेंकना है। बादामी रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, समय बहुत फेवर में है, शिक्षा में लाभ होगा, शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए अनुकूल है। व्यापार तकलीफ देगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है, तनाव बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र उठा पटक दिखाई देता है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके फेवर में नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच बहुत स्नेह रहेगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ तनाव देगा, लव लाइफ की स्थिति ठीक नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द, किडनी, डाइजेशन प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? आज सफेद रंग धारण कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है? अपने राज बताने नहीं है। सफेद रंग की शुभता है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, मामला आपके हाथ से बाहर जा रहा है, पढ़ाई कम हो पाएगी, शिक्षा में मुश्किलें आएंगी। व्यापार अच्छा है, अवसर बड़े मिलेंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर उठापटक दिखाएगा, प्राइवेट सेक्टर की स्थिति आपके पक्ष में नहीं है। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब करने वालों को आज प्रमोशन मिल सकता है, लेकिन मैरिड लाइफ में मानसिक द्वंद्व बहुत होने वाला है। आज इतना उठापटक होगा कि आप कल्पना नहीं कर पाएंगे। लव लाइफ बहुत संकेत अच्छे दे रहा है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट दर्द और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए धनुराशि वालों को? उपाय के तौर पर आज काले वस्त्र धारण करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत उनचास। मकर राशि, बहुत अच्छा समय रहेगा, शिक्षा में लाभ होगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे, पूर्णता की तरफ जाएगी पढ़ाई। व्यापार कष्ट देगा, रुकावट पैदा हो रही है, स्थिति आपके पक्ष में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर जबरदस्त है, शुभता जरूर मिलेगी, मानसिक मजबूती प्राप्त करेंगे। सरकारी क्षेत्र में लाभ के अवसर बनेंगे, आज प्रमोशन हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, एक दूसरे की आंखों में देखने का वक्त मिले तो जरूर चंद मिनट बैठिएगा। लव लाइफ आपके लिए बहुत अनुकूल है, शुभता जरूर मिलेगी, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, कमर और आंखों की शिकायत हो सकती है। उपाय क्या करना है? आज प्रयोग के तौर पर किसी जरूरतमंद को कुछ रोटी आदि खिला दीजिए। क्या नहीं करना है? लाल रंग नहीं पहनना है। हरे रंग की शुभता है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, पढ़ाई तो हो ही जाएगी, शिक्षा में कोई अवरोध नहीं, कोई रुकावट नहीं, शिक्षा में लाभ होगा। व्यापार तकलीफ देगा, मित्र धोखा दे रहे हैं, आज कुछ चोरी पकड़ी जा सकती है, बच जाएंगे।
प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, प्रमोशन हो सकता है। सरकारी क्षेत्र तनाव देगा, स्थिति पक्ष में नहीं है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच सौहार्द रहेगा। लव लाइफ कुछ उठापटक दे रहा है, लव लाइफ की स्थिति थोड़ा सा मुश्किल पैदा करेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, आंख और कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? आज कुंभ राशि वालों को किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग आपके लिए बैगनी, भाग्य प्रतिशत पचपन। मीन राशि, पढ़ाई बहुत सकारात्मक है, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में मजबूती आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, लाभ के अवसर देगा। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन जबरदस्त है, अवसर बड़े मिलेंगे, परेशानियों से दूर निकलेंगे। लव लाइफ आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, आंख और शुगर की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना है मीन राशि वालों को? प्रयोग के तौर पर किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु दीजिए। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करना है। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत 63। मेष से लेकर मीन तक अब जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष राशि, ख अक्षर वृषभ ह, मिथुन प अक्षर कर्क जा, सिंह च अक्षर कन्या सा, तुला ह अक्षर वृश्चिक व, धनु त अक्षर मकर का, कुंभ प अक्षर मीन न। ये शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लाल रंग वाले इंक की कलम से लिखना है और अपने पास रख लेना है। बस इतना सा करिए, आनंद उठाएंगे। इतना शुभता प्राप्त होता है। सोचिए इतने वर्षों से हम दे रहे हैं और इतने वर्षों से लोग कर रहे हैं। बस आप लोगों से एक शिकायत रहती है, आप लोग शेयर नहीं करते हैं, संख्या नहीं बढ़ रही है। इसकी चिंता भी होती है कि जो हैं वो टिके हुए हैं, जो हमारे नहीं थे वो चले गए, क्योंकि हम लोग राशिफल पचहत्तर हज़ार अस्सी हज़ार पर डे पर थे और वहाँ से हम लोग पैंतीस तैंतीस थर्टी थ्री थर्टी फाइव पे आ गए हैं, आधे से भी कम हो गए। लेकिन संतोष इतना है कि जो बचे हैं वो हमारे हैं, जो हमारे नहीं थे वो चले गए और हमारे बनेंगे, इतना भरोसा भी है। इसलिए सब्सक्राइबर संख्या तो बढ़ ही रहा है, कम थोड़ी हो रहा है, स्लो हुआ है, कम नहीं हुआ है। बात करते हैं आज के सक्सेस की की। काले तिल और काले चने एक एक चुटकी, काले चने दो दाना किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए, बस काम पूरा हो जाएगा। बात आज 20 सितंबर को पैदा हुए लोगों के लिए। हैप्पी बर्थडे, आपको शुभकामनाएं। पहले तो सोमवार के तीन व्रत कर लीजिएगा और जरूरतमंद को कुछ पैसे दे दीजिएगा। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, नीला रंग का कपड़ा किसी को देकर दो लोगों को भोजन कराना अपने हाथ से न भूलिएगा। बस, बहुत आभार व्यक्त करते हैं आप लोगों के प्यार के लिए। ऐसे ही मोहब्बत बनाए रखिएगा। हम हमेशा आपके साथ हैं, आपके लिए हैं, आपके कदम दर कदम आपके साथ ही रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। आगे बढ़ते हैं और विदा लेते हैं। आज ज्योतिष जरा हटके कार्यक्रम में मैं बताऊंगा कि आकर्षण का कारक ग्रह शुक्र नहीं, कोई और है। देखना ना भूलिएगा ज्योतिष जरा हटके। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखें, हंसते रहें, खिलखिलाते रहें और आज जयपुर में हैं, मिलना हो तो आ सकते हैं। नमस्कार।